तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मत वाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं LegendsLeagueCricket2023 match नंबर सिक्स। अगर हम इस match की बात करें तो Asia Lions versus World Giants के बीच में खेला जाएगा। अगर हम बात करें जो इससे पहले Asia Lions versus World Giants के बीच में match खेला गया, उस match को Asia Lions ने World Giants को हरा दिया था। तो Asia Lions तो चाहेगा ना, जैसे हमने पिछला match हराया वैसे फिर से इस match में परफॉर्मेंस दोहराते हैं और करते हैं मैदान फतेह। वहीं World Giants बोलेगा ना जी ना, हर बारी तुम ही match जीतोगे, इस बारी ना अपन करेंगे पलटवार, लेंगे पिछली हार का बदला। तो आज के match में क्या होगा, क्या Asia Lions कर पाएगा मैदान फतेह फिर से, या World Giants करेगा पलटवार, लेगा पिछली हार का बदला? आज की वीडियो में यही जानेंगे एनालिसिस करने के बाद। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ही ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना, कोई भी ना आएगा। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और हाँ, अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना रहना है फ़ायदे में, तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों ने पहले से मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया वो तो काफ़ी फ़ायदे में, काफ़ी ज़्यादा मज़े में है। अगर आपको भी सभी मैचों में रहना है फ़ायदे में तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और किसी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग, ये जो match है ना, थर्सडे 16 मार्च इंडिया टाइम अनुसार 8 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं West End Park International Cricket Stadium Doha में। यहाँ के मैदान पे जो लीजेंड्स लीग चल रही है, इसके अभी तक चार match खेले गए, जिसमें से तीन match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, एक match में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में क्या हो रहा है, टारगेट डिफेंड हो रहे हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 166, एक सौ छियासठ रन। टारगेट चेज की बात करें तो 158, एक सौ अट्ठावन के नीचे स्कोर बनेगा। तो 10 match में से 8 match में टारगेट चेज हो सकते हैं। टारगेट डिफेंड की बात करें 174, एक सौ चौहत्तर प्लस स्कोर बनेगा, तो 10 match में से 8 match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 158 से 174 के बीच में स्कोर होगा, आप समझ जाना। अभी जो मामला है ना, ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग, यहाँ के मैदान पे जो match होते हैं ना, वो आपको थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं, और ज़्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट डिफेंड होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ड्राई है। शुरू में जो बॉल होता है बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, लेकिन जैसे जैसे match थोड़ा सा आगे बढ़ता है ना, जब पिच जब यहाँ का पिच थोड़ा सा यूज़ हो जाता है, बॉल पुरानी हो जाती है, जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना, जो उनकी बॉल होती है उनको घुमाव मिलता है, टर्न मिलता है, तो बाद में बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। पहली इनिंग में बल्लेबाजी करना दूसरे इनिंग के मुकाबले आसान होता है, इसलिए ज़्यादातर यहाँ पे मैचों में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड हुआ है। और मीडियम स्कोरिंग की बात करें तो यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है वो मीडियम है, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनके चौके छक्के तो लगते रहते हैं, लेकिन साथ में वो विकेट भी निकालते रहते हैं। और यहाँ का जो सरफेस है ड्राई है, शुरू में रन बनते हैं, बाद में रन नहीं बनते, इसलिए यहाँ पे जो match होता है वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग match होता है। अगर हम आज के match में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 46 से 51 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 160 से 170 फाइव के बीच में देखने को मिल सकता है। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जो match होगा उसे अपने नाम पे करेगी, चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे वर्ल्ड जायंट्स की। अगर हम इनकी टीम की बात करते हैं, जो इनकी टीम है ना वो मुझे काफ़ी ज़्यादा सॉलिड नज़र आ रही है, क्योंकि इनके पास जो ऑलराउंडर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं, जैसे कि रिचार्डो पॉवेल जो कि बॉलिंग तो बढ़िया करते हैं, इसके साथ साथ गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करते हैं। जैक कैलिस की बात करें तो अपने टाइम पे नंबर वन ऑलराउंडर हुआ करते थे और यहाँ पे भी नंबर वन ही है, क्योंकि यार शेर कितना भी बूढ़ा हो जाए लेकिन शेर शेर होता है। पॉल कॉलिंगवुड की बात करते हैं, पॉल कॉलिंगवुड भी बल्लेबाजी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करते हैं और साथ में गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा, मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़िया नहीं कह सकते लेकिन गेंदबाजी भी ठीक ठाक करते हैं। कौन? पॉल कॉलिंगवुड। बाकी बल्लेबाजी की बात करते हैं, एरोन फिंच की अगुवाई में जो इनकी बल्लेबाजी है वो तो माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि क्रिस गेल इनके पास है, लंदन सिमंस है, शेन वॉटसन को तो हम भूल ही गए, शेन वॉटसन भी बल्लेबाजी तो जबरदस्त करते हैं, जरूरत पड़ने पे ये भी गेंदबाजी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया करके देते हैं। अगर हम यहाँ पे रोस टेलर की बात करें तो आप सबको पता है जैसी जरूरत होती है वैसी परफॉर्मेंस करते हैं। केविन ओब्रायन की बात करें, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। अगर हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें तो इनके पास ब्रेटली हैं, मोंटी पनेसर है, मोफू है। अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो इनकी गेंदबाजी, बल्लेबाजी और ऑलराउंडर काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं, इसलिए जो इनकी बल्लेबाजी है ना वहाँ पे थोड़ा सा डेप्थ आ जाती है, आठ नौ नंबर तक इनकी बल्लेबाजी दिखती है। और गेंदबाजी की बात करें तो सात आठ ऑप्शन गेंदबाजी में दिखते हैं किसके, वर्ल्ड जायंट्स के। दोस्तों अगर हम यहाँ पे Asia Lions की बात करें जो इनकी टीम है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि तिलक रत्ने दिलशान और उपुल थरंगा ओपन करने आते हैं, ये अपने जमाने के ना काफ़ी धुआंधर ओपनर थे, अभी भी वैसे ही परफॉर्मेंस कर रहे हैं। बाकी मिडिल ऑर्डर की बात करें तो मिसबाहुल काफ़ी गजब की फॉर्म में, पहले भी बढ़िया खेलते थे, अभी भी बढ़िया संभल संभल के खेलते हैं। मोहम्मद हफीज़ की बात करें तो मोहम्मद हफीज़ भाई साहब तो अभी भी यंग लगते हैं, अभी पीएसएल खेल के आए हैं तो भैया उनसे तो उम्मीद तो बढ़िया ही रहेगी। असगर अफगान की बात करें तो आप सबको पता असगर अफगान ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते थे। सारा फरेरा की बात करें तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से फिनिश करते हैं। अब्दुल रज्जाक की बात करें, पिछले match में जिस तरीके से फिनिश किया था, गेंदबाजी करी थी, वो काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ थी। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो मोहम्मद आमिर, आमिर की बात करें तो अभी तो यार बहुत ज़्यादा यंग है, अट्ठाईस उनतीस साल के मोहम्मद आमिर है जो गेंदबाजी बहुत ज़्यादा अच्छी करते हैं। सोहेल तनवीर की बात करें तो अपने टाइम में ज़बरदस्त स्विंग करवाते थे, विकेट निकालते थे, अभी भी वही चलता है। शोएब अख्तर की बात करें तो आप सबको पता है रफ्तार के सौदागर हैं। बाकी अब्दुल रज्जाक बांग्लादेश से आते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। कौन? अब्दुल रज्जाक। तो अगर हम यहाँ पे Asia Lions की बात करें जो इनकी टीम है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड नजर आ रही है। तो एनालिसिस करने के बाद मुझे यहाँ पे जो मामला है ना वो तो बराबरी का नजर आ रहा है। चलो अब जान ही लेते हैं जो match होगा कौन सी टीम कर पाएगी अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी हूँ ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या भाई सब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस match की बात करें, जो match है वो 50 50 50 world giants and 50 Asia Lions. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो match है ना Asia Lions अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा, क्या बोलूँगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगा। जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया मेरा टेलीग्राम वो तो काफ़ी फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मज़े में है।
तो भाई लोग आप पीछे क्यों हो? अगर आपको भी सभी मैचों में रहना है फ़ायदे में, रहना है फ़ायदे में, तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया है, इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match की prediction के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.